नमस्कार स्वागत आप सभी कभी के नियूस बे और मैं हूँ आपके साथ देपिका पांडे बिटेन के शाही परिवार में एक युक का अंत हो गया जी हाँ, बिटेन की महारानी कुई इलजाबेत का 96 साल की उम्र में निधन हो गया जिसकी वजह से पूरी दुनिया में शोग की लहर दोड़ गई शायद ही कोई ऐसा होगा जो बिटेन की महारानी को पसंद ना करता हो बता दे कि वो पिछले काफी समय से बिमार चल रही थी निधन के समय एलजाबेत दुती स्कॉटलेंड के बाल मोरल में थी उनके निधन के बाद मुई पीम नरेंड मोदी ने शोग जताया पीम ने उनके साथ मुलाकात की कुछ तस्वीरों को शेयर किया और लिखा अलजाबेत दुती को हमारे समय की एक दिगश आशक के रोप में याद किया जाएगा दुख की घड़ी में मेरी समवेदनाय उनके परिवार और बेटेन के लोगों के साथ है 2015 और 2018 में यूगे की अपनी यात्रों के दौरान मेरी महारानी एलजाबेत दुती के साथ यादगार मुलाकाते हूँ मैं उनकी गर्म जोशी और दयालुता को कभी नहीं भूल पाऊंगा एक बैठक के दौरान उन्होंने मुझे वो रुमाल दिखाया जो महात्मा गाधी नोंने उनकी शादी में उपहार के तौर पर दिया था पीम मोधी को कुईन एलजाबेत ने जो रुमाल दिखाया था वो उनकी शादी के समय का था जोने महात्मा गाधी ने भेट सौरूप दिया था ये बाद बस रुमाल तक ही सीमित नहीं ये बाद साफ तोर परदर्शाती है कि कुईन एलजाबेत के दिल में भारत को लेकर सम्मान हमेशा बरकरार रहा है और महात्मा गाधी का वो रुमाल पीम मोधी को दिखाया जाना एक तरह का लीग ऐसी पास ओन था यानि कुईन जो विरासत और सम्मान महात्मा गाधी कुईन की नजरों में छोड़कर गये थे वो दशको बाद धी बरकरार था रुमाल दिखाते ही कुईन ने ये जाहिर किया कि आज भी भारत को लेकर सम्मान जरा भी कम नहीं हुआ है इत्ता ही नहीं इससे ये भी जाहिर होता है कि पियम मोदी का कद उनकी नजरों में काफी बड़ा है क्योंकि अमोमन कुईन एलजाबेट दूसरे देशों के पधार मंत्रियों से नहीं मिला करती थी और अगर मिलती भी थी तो उनसे उनके देश की विरासत साजहार नहीं करती थी मीडिया रिपोर्स के मुताबिक अलजाबेट दूती के निधन के बाद उनके सबसे बड़े बेटे प्रिंस चार्ल्स बिटेन के नए महराज और राष्ट मंडल देशों के नए राष्टा धक्ष के रोप में महराणी के अंत्यम संसकार और शद्धानजली कारक्रम की अगुआई करेंगे मतादे के अलजाबेट दूती ब्रिटेन पर सबसे लंबे समय तक राच करने वाली शाही हस्ती है महराणी का जन 21 अप्रेल 1926 को लंदन के मेफेयर में 17 बूटन स्टीट में हुआ था वो दाड ड्यूक एंडचेस और वियार की पहली संतान थी जो बाद में किंग जोर्ज जिस्थ और क्वीन एलजाबेट बनी छे परवडी 1952 को ब्रिटिश समराज की शाशक बनी महराणी एलजाबेट कुल 70 साल और 211 दिन तक सिंगासन पर रही वो दुनिया की सबसे लंबे समय तक शासन प्रमुख रही है इस खबर पर आपकी क्या रहा है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा देश दुनिया की तमाम भड़ी खबरों के लिए आप देखते रहे हैं वीके न्यूज